आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको indusind bank के माइनर saving account के बारे में बताने वाला हूं। अगर आपकी एज 18 साल से कम है, आप एक माइनर हैं और अगर आप indusind bank में अपने लिए एक saving account open करना चाहते हैं तो आप indusind bank के indus younger saving account की तरफ जा सकते हैं। आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको इस अकाउंट के रिगार्डिंग कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दूंगा कि क्या क्या आपको इस अकाउंट के अंदर फीचर बेनिफिट मिलता है, फीस एंड चार्जेज क्या है, Eligibility Criteria क्या होता है, कैसे इस बैंक में हम अपने लिए अकाउंट ओपन कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर ये जो अकाउंट होता है जीरो बैलेंस अकाउंट होता है कि इसमें हमको बैलेंस मेंटेन करने की आवश्यकता पड़ती है, debit card कौन सा मिलता है, उसकी फीस एंड चार्जेज क्या है, रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या मिलेगा, सारी चीज़ों के बारे में मैंने डिस्कस किया है। तो आइए अपने इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो सबसे पहले हम इस अकाउंट की फीचर बेनिफिट से स्टार्ट करते हैं। आपको इस अकाउंट के अंदर एक कस्टमाइज्ड वीजा का गोल्ड debit card मिलेगा। ये स्पेशली डिजाइन किया गया है एक माइनर पर्सन के लिए, मतलब कि एक minor account के लिए डिजाइन किया हुआ है। आप इसकी इमेज भी देख सकते हैं। अगर हम इस debit card की बात करें तो यहाँ पर आपको फिफ्टी थाउजेंड तक की एटीएम से कैश विड्रॉ की लिमिट मिलती है। ये एक दिन की लिमिट है। इसके अलावा यहाँ पर आप एक लाख तक के शॉपिंग कर सकते हैं। पीओएस यानी कि पॉइंट ऑन सेल की लिमिट है ये। तो यहाँ पर आप कहीं पर भी अपने कार्ड को स्वाइप करके ट्रांजैक्शन कर सकते हैं या फिर आप ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हैं। इसके अलावा आपको इस debit card के ऊपर रिवार्ड पॉइंट भी मिलता है। आमतौर पर रिवार्ड पॉइंट एक क्रेडिट कार्ड में मिलता है, लेकिन अगर आप indusind bank के इस अकाउंट को ओपन कीजिएगा तो आपको debit card पर भी रिवार्ड पॉइंट मिलेगा, जो कि थाउजेंड तक का यहाँ पर आपको रिवार्ड पॉइंट देखने को मिल जाता है। इसकी कुछ कंडीशन है, उसको जब आप मीट कीजिएगा, आप शॉपिंग कीजिएगा इसके debit card से ही या फिर इसके debit card का ज़्यादा यूज कीजिएगा, तभी आपको रिवार्ड पॉइंट देखने को मिल जाता है। इसके अलावा अगर हम इस अकाउंट की इंटरेस्ट रेट की बात कर लें तो यहाँ पर तीन से चार परसेंट के बीच में आपको इंटरेस्ट रेट देखने को मिल जाता है। आपको इस अकाउंट के अंदर एक कस्टमाइज्ड चेकबुक भी मिलता है। जो भी माइनर जिनको चेकबुक यूज करना हो उनको यहाँ पर चेकबुक के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जो कि बैंक की वेबसाइट से यहाँ पर आप जैसे अप्लाई now पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ से आपको अपने अकाउंट नंबर की डिटेल फिल करनी है एंड then यहाँ पर आप चेकबुक के लिए एप्लीकेशन दे सकते हैं। इसके अलावा आपको इस अकाउंट के अंदर पासबुक की फैसिलिटी भी मिलती है, लेकिन आप इसको एक बार ब्रांच से कंफर्म कर लीजिएगा। अभी के डेट में ज़्यादातर अकाउंट के अंदर पासबुक देखने को नहीं मिलता है इसी वजह से। इसके अलावा आपको इस अकाउंट के अंदर नेट बैंकिंग और मोबाइल बैंकिंग दोनों की फैसिलिटी मिल जाएगी। आपको यूपीआई की फैसिलिटी भी मिलेगी, तो यहाँ पर अपने किसी भी ऐप के अंदर अपने बैंक अकाउंट को लिंक करके, चाहे वो फ़ोनपे, गूगल पे, पेटीएम, अमेजोन पे, और वहाँ से आप यूपीआई ट्रांजैक्शन जैसे कि कर सकते हैं। यहाँ पर अपने debit card को भी यूपीआई के साथ लिंक कर सकते हैं। ये भी फैसिलिटी आपको indusind bank प्रोवाइड करता है। इसके अलावा एक्स्ट्रा में आपको एसएमएस अलर्ट और ईमेल पर स्टेटमेंट, ये सारी फैसिलिटी देखने को मिल जाती है। अब अगर हम इस अकाउंट की फीस एंड चार्जेज की बात कर ले तो यहाँ पर आपको ये जो अकाउंट है एक जीरो बैलेंस अकाउंट नहीं है, यहाँ पर आपको बैलेंस मेंटेन करने की आवश्यकता है, जो कि अगर आप एक मेट्रो सिटी, अर्बन सिटी या फिर रूरल सिटी, किसी भी सिटी के ब्रांच में इस अकाउंट को ओपन कीजिए, आपको minimum five thousand rupees monthly average balance requirement रहेगा, मतलब कि मेंटेन करने की आवश्यकता पड़ेगी आपको इस अकाउंट के अंदर। इसके अलावा जो डेबिट कार्ड है इसका कोई भी इशुएंस फी या फिर एनुअल फी नहीं है, मतलब कि फ्री ऑफ कॉस्ट बैंक आपको कार्ड इशू करके देता है और कोई भी उसका एनुअल फी भी नहीं लेता है। ये एज पर बैंक की वेबसाइट के अनुसार मैं आपको बता रहा हूँ, जिसकी कंप्लीट आपको इमेज अभी स्क्रीन पर दिख रही होगी। अब ये सारी हो गई फीस एंड चार्जेज। और यहाँ पर जो एस एम एस अलर्ट होता है इसका फिफ्टीन रुपीज़ पर क्वार्टर यानी कि पंद्रह रुपीज़ हर एक तीन महीने पर लिया जाता है आपके मोबाइल पर जो भी मैसेज आता है आपके अकाउंट से डेबिट क्रेडिट्स के रिगार्डिंग। तो कंप्लीट मैंने आपको बता दिया इसके Features और फीस एंड चार्जेज के बारे में। अब चलिए मैं आपको बता देता हूँ इसकी Eligibility Criteria के बारे में। तो इस अकाउंट को ओपन करने के लिए जो आपकी मिनिमम एज होनी चाहिए 10 साल या फिर उससे अधिक की होनी चाहिए। और ये जो अकाउंट होता है गार्जियन के साथ लिंक होके ओपन होता है, मतलब जब आप इस में अकाउंट ओपन करने जाइएगा तो यहाँ पर माइनर और गार्जियन दोनों की आवश्यकता पड़ेगी। गार्जियन के साथ लिंक होके अकाउंट को ओपन किया जाता है और इस अकाउंट को एक माइनर जिन जो अप्लीकेंट हैं और उनके गार्जियन दोनों ही इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि दोनों के साथ लिंक होकर अकाउंट को ओपन किया जाता है। अब सबसे इम्पोर्टेंट कैसे हम इस अकाउंट को ओपन कर सकते हैं, चलिए इसके बारे में हम जानते हैं।
अब इम्पोर्टेंट
इस अकाउंट को ओपन करने के लिए आपको ब्रांच जाने की आवश्यकता पड़ेगी, जो भी आपका नियरेस्ट ब्रांच है।
तो इस।
और जब आप ब्रांच जाइएगा तो आपको कुछ डिटेल्स साथ में लेकर जानी पड़ेगी, चलिए उसके बारे में आपको बताता हूँ। तो जब ब्रांच जाइएगा तो यहाँ पर आपको अकाउंट ओपनिंग फॉर्म फिल करना पड़ेगा। तो आप गूगल पर सर्च कीजिएगा IndusInd bank account opening form, तो ये आपको फॉर्म देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर इस फॉर्म को आपको फिलअप करना होता है, तो आप आसानी से फिल कर लीजिएगा। इसके साथ ही कुछ डॉक्यूमेंट लगेगा, चलिए उसके बारे में आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले जो भी अप्लीकेंट हैं यानी कि जो भी एक माइनर पर्सन है उनकी यहाँ पर आधार कार्ड की आवश्यकता पड़ेगी। दो यहाँ पर उनकी रिसेंट पासपोर्ट साइज फ़ोटो की आवश्यकता पड़ेगी, जो 10-20 दिन पहले या फिर एक दो दिन पहले उन्होंने खिंचवाई हुई है। एक दो साल पहले का फ़ोटो नहीं दीजिएगा, रिसेंट की यहाँ पर आवश्यकता पड़ती है। इसके अलावा गार्जियन की भी डिटेल लगी, गार्जियन की यहाँ पर आधार कार्ड और यहाँ पर यूटिलिटी बिल कोई भी दे सकते हैं जो कि एड्रेस प्रूफ के लिए आवश्यकता पड़ता है। तो यहाँ पर आप चाहें तो इलेक्ट्रिसिटी बिल या फिर गैस का बिल या फिर कोई भी ऐसा बिल दे सकते हैं जिसमें कि आपका एड्रेस मेंशन किया हो और जिससे कि बैंक यहाँ पर आपको वेरीफाई कर पाए। इसके अलावा गार्जियन की भी दो रिसेंट की पासपोर्ट साइज फ़ोटो की आवश्यकता पड़ती है। तो ये कंप्लीट डिटेल हो गया indusind bank के माइनर सेविंग अकाउंट के रिगार्डिंग, जो मैंने आपको इस वीडियो के अंदर बता दिया है। आई होप आपको हमारा ये जो वीडियो है काफ़ी पसंद आया हो। मैं आपसे फिर मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Have a good day, thank you.